Good morning student, this is your English session. Previous English session में हमने किया था अल्फ़ाबेट्स को कंप्लीट। आज हम करेंगे एक नई एक्टिविटी जिससे आपकी कैपिटल और स्मॉल अल्फ़ाबेट्स एक बार फिर से रिवाइज हो जाएंगी। देखते हैं match the capital and small alphabet. देखिए यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में कैपिटल अल्फ़ाबेट्स नज़र आ रहे हैं, जबकि राइट साइड में आपको स्मॉल अल्फ़ाबेट्स नज़र आ रहे हैं। आपको लेफ्ट साइड के कैपिटल अल्फ़ाबेट्स को राइट साइड के स्मॉल अल्फ़ाबेट से मैच करना है। आपको सर्च करना है कि वेयर is small alphabet. सबसे पहला अल्फ़ाबेट है ए। तो देखिए सर्च करना है आपको राइट साइड में where is small A, here is small A. तो कैपिटल ए को स्मॉल ए से इस तरीके से पेंसिल की हेल्प से मैच कर देंगे। नेक्स्ट है एल, एल ल लायन। तो आपको सर्च करना है where is small L, here is small L. तो कैपिटल एल को स्मॉल एल से इस तरीके से मैच कर दीजिए। नेक्स्ट है क्यू, क्यू क्व क्वीन। तो अब आप सर्च करिए स्मॉल क्यू कहाँ है, here is small Q. तो कैपिटल क्यू को स्मॉल क्यू से इस तरीके से मैच कर दीजिए। नेक्स्ट है एफ, एफ फ फिश। अब आपको सर्च करना है स्मॉल एफ। देखिए ये रहा है स्मॉल एफ, तो कैपिटल एफ को स्मॉल एफ से इस तरीके से मैच कर देंगे। है ना कितनी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी। इससे आपकी स्मॉल और कैपिटल अल्फ़ाबेट्स रिवाइज भी हो जाएंगी और आप इसे एंजॉय भी करेंगे। नेक्स्ट है एच, एच ह हैट। तो अब हमें सर्च करना है स्मॉल एच, बी ब बॉल। तो अब सर्च करना है आपको बी लेटर। देखिए ये रहा है स्मॉल बी। अब कैपिटल बी को इसी तरीके से स्मॉल बी से मैच करना है। नेक्स्ट है आर र रोज। तो अब आप सर्च करिए वेयर is small are, ये here is small are. तो कैपिटल आर को स्मॉल are से इस तरीके से मैच कर दीजिए लाइक this. Next है जी, जी ग ग्रेप्स। कैपिटल जी को स्मॉल जी से इस तरीके से मैच कर देंगे।
और लास्ट अल्फ़ाबेट है हमारा जे। जे ज जोकर। तो देखिए स्मॉल जे फाइंड करिए, here is small J. तो अब कैपिटल जे को स्मॉल जे से इस तरीके से मैच कर दीजिए। तो है ना इंटरेस्टिंग। सो स्टूडेंट्स, इसी तरीके से आपको भी अपने पेरेंट्स की हेल्प से स्मॉल और कैपिटल अल्फ़ाबेट्स लेने हैं। आप चाहें तो ये भी ले सकते हैं या अल्फ़ाबेट्स को चेंज भी कर सकते हैं फॉर प्रैक्टिस। और आपको इसी तरीके से लेफ्ट साइड के कैपिटल अल्फ़ाबेट्स को स्मॉल अल्फ़ाबेट्स, राइट साइड के स्मॉल अल्फ़ाबेट से मैच करना है ताकि आपकी कैपिटल और स्मॉल अल्फ़ाबेट्स अच्छे से रिवाइज हो सकें। और ध्यान रहे, इस होमवर्क को करने से पहले आपको डेट मेंशन करनी है और ये होमवर्क आपको अपनी इंग्लिश की नोटबुक में करना है। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट session में। Bye bye, will meet again.